इस वीडियो में हम upsc के ज्योग्राफी ऑप्शनल के बारे में डिटेल में उसके सिलेबस के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की नोटिफिकेशन है 2 फरवरी 2022 की। इसके अकॉर्डिंग हम देख लेते हैं कि हमारा ज्योग्राफी ऑप्शनल में क्या-क्या चीज़ें आपके सिलेबस में अपलोडेड हैं। मैं आपको शो कर देता हूँ कि क्या-क्या सिलेबस आपका अपलोडेड है। यहाँ पे पेपर, फर्स्ट पेपर जो होगा ऑप्शनल का, जो पेपर नंबर 6 है, उसमें हमें हम्म, फर्स्ट पेपर में हमें ये सारी चीज़ें देखनी होती है कि जैसे यहाँ आप देख पा रहे हैं, फर्स्ट पेपर आपका ज्योग्राफी का है, प्रिंसिपल ऑफ ज्योग्राफी। पहले फिजिकल ज्योग्राफी के बारे में हमें देखना होता है। फिजिकल ज्योग्राफी में हमें जियोमॉर्फोलॉजी देखनी होती है। जियोमॉर्फोलॉजी में हम ये सारी चीज़ें देखते हैं कि कैसे लैंडफॉर्म बनी हुई है, factors controlling landforms development, endogenic, endogenetic and exogenetic forces के कारण आपका देखनी है कि इंडोजेनेटिक फोर्सेस जैसे कि आपका क्या अर्थ वोल्केनो के कारण हो गया, या फिर जो इंटरनल जो फोर्सेस होती है अर्थ के, उसके बारे उसके उससे जो आपका ओरिजिन या माउंटेन या लैंडफॉर्म के फॉर्मेशन होती है उसके बारे में हमें देखना है। एक्सोजेनिक फोर्सेस जैसे कि आपका बोल सकते हैं कि डिग्रेडेशन के कारण हो रही है या सॉइल इरोजन के कारण, उनके बारे में देखना है। ओरिजिन और इवोल्यूशन, ये सारी चीज़ें हमें जियोमॉर्फोलॉजी में देखनी होती हैं। उसके बाद आता है हमारा क्लाइमेटोलॉजी। क्लाइमेटोलॉजी में हमें ये सारे क्लाइमेट के बारे में डिटेल में स्टडी करनी होती है और क्या-क्या चीज़ें अफेक्ट करती हैं हमारे क्लाइमेट को, वो सारी चीज़ें भी हम यहाँ पे क्लाइमेटोलॉजी में ही डिस्कस करेंगे। जैसे हमारे पास हो गया temperature, pressure belt of the world, ये सारी चीज़ें हमें वर्ल्ड के जो ग्लोब के में होती है वो डिस्कस करना है। और हम डिटेल में देखेंगे भी सही कि इसमें हमें क्लाइमेटोलॉजी में आपका क्या-क्या चीज़ें और भी है अफेक्ट करती है हमारी जो क्लाइमेट है उसको। जैसे हीट बजट के बारे में अर्थ के ये देखनी है, जो उसके बाद एटमॉस्फेयर सर्कुलेशन, एटमॉस्फेरिक में आपके जो एयर सर्कुलेशन है वो कैसे अफेक्ट करती है हमारे क्लाइमेट को, ये सारी चीज़ें देखनी है। उसके बाद हमारा टॉपिक आता है ओशियनोग्राफी। ओशियनोग्राफी ग्राफी में हम देखेंगे bottom topography of the Atlantic, हमारे जो अटलांटिक ओशियन है उसके बॉटम में कैसी है सरफेस, कहाँ पे आपका देखते हैं रिफ्ट है जिससे हमारा वोल्केनो इरप्शन होता है, ये सारी चीज़ें हमें देखनी है। उसके बाद आता है इंडियन पैसिफिक ओशियन के बारे में देखेंगे, टेम्परेचर, सैलिनिटी, कहाँ पे हमारे पास सैलिनिटी आपका अधिक होती है ऑफ द ओशियंस, ये सारी चीज़ें हमें डिटेल में डिस्कस करनी है ओशियनोग्राफी टॉपिक के अंदर। उसके बाद आता है बायोजियोग्राफी। बायोजियोग्राफी में हमें जेनेसिस ऑफ द सॉइल, कैसे हमारे सॉइल की ओरिजिन हुई है, वो किस टाइप का सॉइल है, इसके बारे में classification and distribution of soil देखनी है, सॉइल का प्रोफाइल कैसा है, सॉइल इरोजन कैसे हो रहा है, ये सारी चीज़ें देखनी है। इन्वायरमेंटल ज्योग्राफी में हमें इन्वायरमेंटल जैसे कि principal ecology, human ecology, adaptation, influence of the of man and ecology and environment, global and regional economic changes and imbalances, economic Ecosystem, their management and conservation, in environmental degradation, ये सारी चीज़ें के बारे में देखनी है। ह्यूमन ज्योग्राफी में हमें पर्सपेक्टिव ऑफ द ह्यूमन के पर्सपेक्टिव के बारे से देख रिलेटेड देखनी है, जैसे perspective in human geography, areal differentiation, regional synthesis, dichotomy, dio dualism, environmentalism, quantitative revolution and localisation, location analysis, ये सारी चीज़ें हमें देखनी है। इको इकोनॉमिक ज्योग्राफी उसके बारे देखनी है कि इकोनॉमिक ज्योग्राफी में हमें कैसे ज्योग्राफी अफेक्ट करती है हमारे इकोनॉमी को, वो सारी चीज़ें हमें डिस्कस करनी है। किस जगह पे आपका देखेंगे कि अधिक हमारा इकोनॉमी डेवलप हो पाएगी और कहाँ पे ये सूटेबल प्रोवाइड करती है, ये सारी चीज़ें आपका डिस्कस करेंगे। पॉपुलेशन एंड सेटलमेंट ऑफ जो सेटलमेंट ज्योग्राफी में हमें देखनी है कि कहाँ पे पॉपुलेशन आपका ज़्यादा सेटल्ड होती है, जैसे प्लेन एरिया हो गया, एलुवियल सॉइल वाले, रिच फर्टाइल सॉइल हो गया, ये सारे चीज़ों में हमारे ये सारे लैंड आपका पॉपुलेशन सेटलमेंट के लिए सूटेबल होती है, तो यहाँ पे ज़्यादा पॉपुलेशन सेटल्ड होती है। इन सारे डिटेल में हमें देखनी है कि कौन से सॉइल आपका बेस्ट सूटेबल होता है और कहाँ पे पॉपुलेशन आपका अधिक आपका डेंसली पॉपुलेटेड एरिया है। रीजनल प्लानिंग में हमें देखनी है कि उस कोई सा भी एक कॉन्सेप्ट ऑफ द रीजन रीजन, कोई सा आपका रीजन है तो उसके कॉन्सेप्ट ऑफ रीजन देखनी है, types and region of method and regionalisation, growth centre and the growth poles, ये सारी चीज़ें हमें देखनी है। आप वीडियो को पॉज करके ये सारी चीज़ें डिटेल में रीड कर सकते हैं। इसके बाद आता है model model theory of the human law geography, ये सारा चीज़ें पेपर टू में हम देखेंगे कि आपका ज्योग्राफी ऑफ इंडिया, इंडिया के बारे में बेसिकली हमें पेपर टू में डिस्कस करना है। तो फिजिकल सेटिंग देखनी है, जैसे कि स्पेस में हमारा इंडिया लेटीट्यूड लॉन्गिट्यूड के बेसिस पे रिसोर्सेज क्या है इंडिया में, उसके बाद एग्रीकल्चर कैसे ग्रो होती है, कौन कौन से क्रॉप ग्रो किए जाते हैं इंडिया में, ये सारी चीज़ें देखनी, कौन से आपका इंडस्ट्री देखनी है, फिर transport and communication and trade, फिर से हमें देखनी है cultural and setting, cultural setting के बारे में, फिर सेटलमेंट देखेंगे, फिर रीजनल एंड डेवलपमेंट प्लानिंग और पॉलिटिक्स एस्पेक्ट, कंटेम्प्रेरी इशू, ये सारे चीज़ें हमारा कंप्लीट सिलेबस है। बस इतना ही है हमारा ज्योग्राफी के बारे में। तो ज्योग्राफी का ये रहा आपका सिलेबस, इसको आप चाहे तो वीडियो को पॉज करके रीड कर सकते हैं हर एक पॉइंट को। मैं इस वीडियो को रीड कर इसलिए कारण से नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत ही लॉन्ग वीडियो बन जाएगा, तो इस कारण से आप इसको वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं, इसके बारे में डिटेल में रीड कर सकते हैं। For more update kindly like, share and subscribe to this channel.